दोस्तो ये वही जगह है जहां दबंग सिंगम से लेके 400 से ज़्यादा बॉलिवड की फिल्में सूट हुई हैं आखिर क्यों बड़े-बड़े सितारों से लेके आम इंसान तक यहां आना पसंद करते हैं आज सारे सवालों का जवाब मिलने वाला है क्योंकि आज हम आपको बताएंगे कि क्या करोगे आप आके महाबलेश्वर हमारी शफर की शुरुआत होती है हमारे घर से एक एरोप्लेन बुक नहीं कर सकता था क्या आरे हेलिकप्टर बुक क्या था रे वो ड्राइवर बोला था सुबह साथ वजे बिल्डिंग के उपर लैंड कर देगा पर वो आया ही ने पक्का दारूपी केस हो गया होगा चला चला फूर्ती दिखाओ आरे भाईया आपके बारे में भी कुछ बताईए ये कौन सी भासा है यार अब समझ में आया विमल का कमाले अड़े शार्जी हम पहले पाइलेट थे हवाई जाज उडाते थे क्या सच में तो आज ये ड्राइवर कैसे बन गए वो क्या आयना एक दिन 30,000 फीट के उंचाई में प्लेइन चला रहा था विमल थुकने के लिए जब खिड़की खोला इतनी तेज हवा चल रही थी कि वो थुक वापस मेरे मूँ पे ही गिर गया उशके बाद मैंने गुष्चे में पाइलेट की जॉब छोड़ दी इतनी सी बात के लिए आपने पाइलेट की जॉब छोड़ दी विमल की ताकत को मान गया आज आप यकिन नहीं करोगे दूस्तो थंडी से हालत पट रही है हमारी अरे अचाने के कार गरम केसे हो गया आरे और जोड से बदबू भी आ रहा है पापा आपने फिर से छोड़ दिया ना इस खुबसूरत सी रास्ते के नजारों को देखते हुए हम आगे बढ़ रहे थे तभी अचानक ही जानी पैचानी सी आवाद सुनाई देती है ए देना मर गये इनसे बच बचा के आगे बढ़े ही थे के रस्ते में इस होटल में हमको रुकना पड़ा क्योंकि पापा जी को फिर से टॉलेट लग गई थी अरे पापा पेट खाली हो गया ना एकदम साफ चलो फिर कुछ खा लेते हैं चलो तो फटक से हमने ये सब नास्ता ओडर कर लिया अरे हमारे एक फॉलर ने हमें पेचान लिया है सच्ची जल्दी ये खतम करना पड़ेगा वरना ये भी खा जाएंगे आरे रो मत रे ये ले खाले वाव पापा ये आर ग्रेट अबे ये भी ले गई यार क्या यार मेरे को भूका मारोगे क्या अरे नहीं नहीं पापा रेने सीची कभी अगर पूने से महाबले सुर जा रहे हो तो आप ये भी ट्राइ कर सकते हो अरे जल्दी चले व्यार कितना मटक मटक के चल रहे हो हुई पापा वापस कहां चलेगे किस मूँ से आपको बताऊं दोस्तो चाय में डालने के लिए होटल वालों ने सक्कर वाले पैकेट्स दियें थे मम्मी हमारी सब उठा के ले आई ये लोग का भी भी फसा देंगे मेरे को हमारे टेवल में था तो हमारा ही हुआ न दोस्तो लगता है नेक्स टाइम ये लोग प्लेट्स अममच वगरा भी उठा के ले आएंगे थोड़ी दूर आगे बेड़े थी कि पापा जी ने फिर से गाड़ी रुकवा कि इस टॉलेट में गुजगे एसा अगर चलता रहा है तो हम अगले साल तक महाबले सौर पहुंचेंगे प्रिप सुरूने से पहले बहुत एकसाइटमेंट में हमारे घर वाले उचल रहे थे खास करके हमारी बीवी ये देख लो एकसाइटमेंट फाइनल इन स्ट्रॉबरीस के स्टॉल्स को देख हमें अंदाजा लग गया था कि हम माबले सौर में एंटर कर चुके थे ये कहा ले क्या गया रहे तू अरे बहुत पैसे बच जाएंगे आज यहां से सो गाइज यह आलिसान होटल हमको बहुत ही सस्ते में मिल गया सीटी के बीचो बीच एसी पंके सब कुछ है और एक मस्त कबड भी है कपड़े रखने के लिए मुझे ऐसा लगा कोई औरत अंदर बेठी है खेर छोड़िए जले आपको टॉलेट दिखाता हूँ यह है वो आलिसान टॉलेट बस यह हैंडल का लॉक काम नहीं कर रहा है कोई ना भला कोई अंदर क्यों आएगा हमको हगता हुआ देखने के लिए एडजेस्ट कर लेंगे तो दोस्तो यह हमारा छोटा सा रूम टॉर थोड़ी दे रेस्ट करके फ्रेस वगएラ होके बाहर निकल जाएंगे मस्त गूमने के लिए अभी हमारी बीबी फ्रेसोने गई है सांप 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 अरे बस बड़ा सांप है बुला किसी को अरे रुके रुके पापा बुलाता हूँ ओर अरे सर आपके बातरूम में सांप किया कर रहा है ना ने गया होगा बिचारा, ना के निकल जाएगा, उसको डिस्टब मत करिये what? अरे इतने सस्ते में रूम मिला है तो थोड़ा सांप के साथ एड़ेस्ट कर लेने काना चलिए दोस्तों बाहर निकलते हैं और देखते हैं कि ऐसा क्या है इस महाबलिस्वर में के लोग आने को पागल है इदर अरे पापा क्या कर रहे हो अच्छा स्ट्रोबिस्वर खाना चालू भी कर दिया आपने अगले वीडियो में हम आपको फेमस महाबलिस्वर और कृष्णई मंदिर का दर्सन कराएंगे भीना लेक में बोट की शेर भी कराएंगे और क्यूं अचानक हमारी बहन इमोसनल होके रो पड़ती है ये भी बताएंगे जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक अगर आपने हमारे पेज को फॉलो नहीं किया है तो फॉलो बटन दबा देने का वरना हमारा अगला वीडियो आपको नहीं दिखेगा अब इस ओटल में भूत प्रेद भी रहती है क्या बोली ती सस्ता रूम अब सोना रात भर भूत के साथ अब नहीं अब नहीं मेरा टांक की चिराए कोई नहीं